जिस प्रकार कल से हलचल है और टीएस्टी उदेव ने ना किवाल लिखित में बल्कि टीवी के सामने अपना इस्तिवा मुख्यमंत्री जी को भेजा पुरे हिंदुस्तान नी दुनिया में पहुँच गया मगर मुख्यमंत्री तक नहीं पहुचा और मुख्यमंत्री जी इंतिजार कर रहे हैं दूसरी बार फिर से टीएस्टी देव ने अपना इस्तिफा भेजा है मुझे लगता है कि ये सरकार इस पहुने चार साल में पूरी तरीके से अस्फल रही है और अस्फलता का कारण यही मैं बताना चाहूँगा कि जो मूल इनका जनगोशना पत्र तयार किया और जन गोसना पत्र तयार करने वाले टीयस सीदेव उनकी अध्यक्सता किये चत्रिगड के गली गली में खूमते रहे और अपना जन गोसना पत्र तयार किया वो ही सारजनी प्रूक से स्विकार कर रहे हैं कि जन गोसना पत्र के चत्रिश बिंदों का क्रियानवन में सरकार कत प्रदान मंतरी आवाज योजना जिसकी लागत दस हजार करोड आता है ये सरकार भुपेज बगेल की रहते टी एस्टी देव का कहना है मैं बार बार गरीबों की आवाज उठाता रहा मर कैबरेट में मेरी आवाज को दबा दिया जग गया और दस हजार करोड के आवाज जो गरीबों के चत्तिगर के बन जाने चाहिए थे वो आवास नहीं बन पाए, इसलिए मैं इस्तिफा दे रहा हूँ, इस्तिफा देने का कोई दूसरा राजी तिक मुद्न नहीं है, उनकी पीड़ा और उनकी तकलीफ यही है, और दूसरी बार फिर भेजा, कि मेरी तकलीफ यह है, कि वो गरीबों के आवास बनाने में हम लुपेज बहिल है, जो लोगों के लिए पैसा तो लुटा रहा है कोईले में, और गरीबों के आवास बनाने के लिए उसके पास ना समय है ना यूजना है, जिस प्रकार मंतरी अपमानित हो किया गया, टी एस सीदेव नमबर टू माना जाता है, शीनियार मोस, जिस प्रका टी एस सीदेव ने कहा है, रूल अप बिजनेस का, जो उलंगन भुपेज बगेल ने किया, और जिस प्रकार उसके विभाग की यूजनाओं को स्विकृति का अनमोदन देने का अधिकार, वहां की कारेब भारक अधिकारी मंतरी को होता है, जो मंतरी पोस्ट में पद्ध ध उसको रहता है, तो रूल अप बिजनेस कहता है, यह उस विभाग के किये गए कामों का अनमोदन और स्विकृति देने का अधिकार उस विभाग के मंतरी को है, मगर बुपेज बगेल ने टी एस सीदेव को अपमानित करने के निया से, उन्होंने इसमें चीप सेकेटरी के ध्यक्ता में सचीओं की समीति बना दी और समीति की बना के मंतरीों के विधैकों के अन्य लोग के प्रस्ताव जो टी एस सीदेव के पास आये थे, पांसो करोड के उसको चीप सेकेटरी ने स्विकृत दिया ना की टी एस सीदेव, यह इस तिति में किसी मंतरी का अपमानित होकर व्यतित होकर पीडित होकर जवरूला बिजनेस को पालन नहीं हो रहा है तो उसका कहना है कि मैं इस विभाग के मंत्री रहे कर क्या करूंगा और जन्पर्दिरियों के काम नहीं कर पा रहा हूं दूसरा आवास तो एक बड़ा घोटाला आवाज के बाद दूसरा है 500 करोड के रासी का उप्योग नहीं हो सका तीसरा अवारूप पेशा को लेकर है पेशा कानून के लेकर उस कैबनेट में बैठने वाला सीनियर मोस्त मंत्री कहता है कि जो पेशा के कानून का उनके ही सब्दों में जो प्रारूप कैबनेट कमेटी को फेजा गया था जिसके अनुसार चर्चा हुई थी जिसमें जल जंगल जमीन से संभित महात्पुन बिंदों को बदल कर कैबनेट की प्रेशी को शायद पहली बार बदला गया है इसमें जल जंगल जमीन के अधिकार आजिवासी को मिलना था उस आधिकार को तोड़ने का काम भुपेश सरकार ने किया है और ये दो वर्सों में जो मैंने महनत किया है उस महनत को मुझे पीड़ा है और उससे हट रहा है एक और गंभीर विश्य जियो और धाना कर्शित कर किया उन्होंने उन्होंने का कि इस सरकार के मुझे साजिस करते है उनके की स्टेटमेंट का हिस्सा में पढ़के सुनाता हूँ एक साजिस के तहट रोजगार साहेगों से हर्ताल करवाकर देखे कितना बड़ा आरोप है इस आरोप के बाद इस सरकार को एक सेकंड रहने का अधिकार नहीं है एक साजिस के तहट रोजगार साहेगों से हर्ताल कराकर मनरेगा के कारों को प्रवावित किया गया जिसमें साहेग प्रयोजना अधिकारी की भूम का इस पस रूप से निकल के आई और हर्ताल करवचारियों के मांग पूरा करने के लिए कमेटी बना जी हर्ताल वापस नहीं ली गई फिर वापस उनको नौकरे में लिया गया और बारह सो करोड रुप्या की मजदूरी प्रवाइट हुआ जो गरीब मजदूरों के आवाज सीना बारह सो पचास करोड की जो मजदूरी मिलना था उसको शड़ियंद्र पूरुएक साजिस के ताथ उनको रुजगार साहकों से हर्ताल करा गया हर्ताल में भी सरकार की भूमी का यह पहली बार हिंदूस्तान में किसी सरकार में हो रहा है कि खुद सरकार बारह सो पचास करोड का गरीबों का नुकसान किया और मुझे लगता है कि रोजगार की सबसे ज़्यादा जरूर्वत मनरे का कार में थी इसलिए उन्होंने दुखी होकर अपने पत्र में लिखा है जन घोसना पत्र के विचार धारह के अंगरूब ओक्द महत्पूर्ण विश्यों को द्रिष्टी रखते हुए मेरा मत है कि लक्षों को समर्पढ़ वहां से पूर्ण करने में वर्तमान सरकार असमर्थ सफल नहीं हो पई और मैं अब काम करने में असमर्थ हूँ अता मैं अपनी जवाबदारी को प्रिथक होता हूँ पंचाहित ग्रामेन की अब बचा क्या है बताईए इसके बाद क्या बसता है किसी सरकार को रहने का हग जनता में सवाल पूछेगी कि हमारे आवास कहा गए आठ जार करोड़ कर्मचारी बोलेंगे कि उनके डिये मिलना था वो क्या हो गया इनके लिए जो आंदोलन हुआ साजिस के दाहत इन सारे विश्यों को लेकर ये आरोप पत्र है यह हम लोग तो विश्योंस पस्ताओं में लाते हैं और इससे बड़ा सरकार के मंत्री रहते को विश्योंस प्रकट करें तो इस सरकार का एक सिकंड में बुपेज बगेल को इस पज में रहने का नेती का निकार नहीं है उन्हें ततकाल पत्स से इस्तिफाद है अब इससे बड़ा मुद्धा और क्या हो सकता है कि हम इस मुद्धे को लेकर विदान सबाँ में अपनी बात कंबी ज़सके और अविशास पस्ता हो पार्टियरी तेह करती है तो उसमें सबसे बड़ा मुद्धे के इस बार इस साथ पने आवशाद है बिल्कुल हो सकता है और समा होना है